अगर उसे अपनी विश्वसनियता कायम करनी है अगर उसका इमान कहीं किसी कौने में बचा रह गया है जिस पर सरकार की काली चाया नहीं पड़ी है तो अपने आपको सभाले और इस देश के सम्विधान और देश की जनता की पृति अपनी जिम्मेदारी निभाए और पक्ष और पार दर्सी चुनाब करवाए लोकल पुलिस को वहां से बाहर रखा जाए पॉलिंग इस्टेशन से लोकल पुलिस को और जैसे टी-एन्टेशन साब और उनके बाद में लिंग दो साब ने जो चुनाब कराया था कि जियो भी सेंसिटिव इलाके थे लाइट मश केवल और केवल पूरे देश में एक ही दिन में कराया जाए एक ही दिन में ऐसा नहीं कि चुनाब को आप पिरदानमंतरी पिछले चार साल में अपरे प्रिचार के लिए पांच लाग करोडर रूपे खर्च कर सकता है अबके सामने है मैंने इसलिए सामने रख दिया है किसी को भर्म हो कोई देखना चाहे मैंने इसलिए सामने रख दिया है लगातार आप इसे record कर सकते हैं ये ईक पल के लिए भी बंद नहीं है एक फल के लिए भी लगातार इस फोन पर मिस कॉल आ रही हैं आप इसका अंदाजा लगा लिजे कि देश में किस तरह से ये मसला लोगों के दिल और दिमाग बेख चा चुका है घर कर चुका है लोग क्या चाहते हैं किस कदर बदलाब चाहते हैं इवियम से चुटका रहा चा रहे करें के ये ट्वीट हटवा रही है और इलक्शन कमिशन जिस तरह की धंकी दे रहा है के इलक्शन कमिशन को ये पता होनी चीए कि यहां सारे के औन जोग कि आनूनके जानकार लोग清楚 का तो जंता को डराने की कोशिश नहसीं और जंता में किसी इ CHE merdxi कि कि नीचसे से उपर तक नकेवल election commission बलकि सरकार भी इस जनता के किसी व्यक्ति का बाल भी बाका नहीं कर सकती हम किसी व्यक्ति का बाल भी बाका होने नहीं देंगे किसी भी किमत पर यह एसास जनता को भी होना चाहिए और यह एसास साशन प्रिशातन में बैटे हुए लोग जो सरकार को और election कमिशन को भी होना चाहिए यह गीदर भब की हम लोगों को देने की जरूत नहीं है बहतर होगा अगर उसे अपनी विश्वसनियता कायम करनी है अगर उसका इमान कहीं किसी कौने में बचा रह गया है जिस पर सरकार की काली चाया नहीं पड़ी है तो अपने आपको सभाले और केवल बैलेट पेपर से करवाएं और पूरी तरह से स्वतंत्र निस्पक्ष और पारदर्सी चुनाब करवाएं लोकल पुलिस को वहां से बाहर रखा जाए पॉलिंग इस्टेशन से लोकल पुलिस को और जैसे टी-एंड चेशन साब और उनके बाद में लिंग दो साब न और चुनाब केवल केवल इतनी सी बात नहीं है चुनाब केवल और केवल पूरे देश में एक ही दिन में कराया जाए एक ही दिन में ऐसा नहीं कि इस चुनाब को आप जो पिरकिरिया पहले करी कि साथ फेज में आठ फेज में दो महीने आठ दिन तक जो चुनाब चला 2019 का यह नहीं क्योंकि बेइमानी की सारे तरीके हैं कि बेइमानी कैसे की जा सकती है एक ही दिन में चुनाब कराए भारत के पास में ना तो पैसे की कमी है ना भारत के पास किसी भी तरह की संसादन की कमी है लोगों की कमी नहीं है किसी भी तरह से चुनाब कराने के लिए किसी बंद किया जाए और हमने जो हमने जो मैनिफेस्टों हम दे रहे हैं जो गैपन हम दे रहे हैं रास्त्पति को उस ग्यापन में बाकाद दे लिका है जितने भी पॉलिंग बूत हों पॉलिंग इस्टेशन हो, सबकी CCTV कैमरा लगा के पूरी वीडियोग्राफी कराई जाए, CCTV कैमरा लगा के पूरी तरह से, केमल उतना पॉर्शन, जहां वोट डलती है कि वोट किसी गुना दिके, क्योंकि गुप्तमदान है, उसको सिर्फ उसको बचा के, बाकी पूरे में कहीं कोई किसी तरह की घड़वड़ी हो, CCTV कैमरे में कबर हो, ये भी इलक्षन कमिशन को करना पड़ेगा, इलक्षन कमिशन कहेगा पैसे, पैसे की कोई इस देश में कमी नहीं है, जब इस देश का प्रिदान मंत्री पिछले चार साल में अपनी प्रिचार के लिए 5 लाग करोड रुपे लगा के भी बच जाए, तो भी बहुत सस्ता है, इसमें कही कोई किसी चीज की कमी नहीं होनी चीए, तो चुनाब पूरी तरह से ये करा जाएं, और उसके बाद, जो वोटर लिस्ट में गड़वड़ी है, वो वोटर लिस्ट की गड़वड़ी, मैं सबुस सहीत आ जनता है, उनसे अपील है, देखें, वोटर लिस्ट में उनका नाम है और नहीं है, क्योंकि पीछे जो रिपोट आई 2019 के चुनाब में, पांच करोड मुस्लिम की और छे करोड दलीतों की वोट सफा कर दी गएती, काट दी गएती, 11 करोड वोट काटी गईती, और ये बाका दा दा वायर पे भी ये सारी चीज़ें दिखाएगे, इन सी चीज़ों का निश्चित रूप से ध्यान नके, हालां कि ये जिम्मेदारी एलक्शन केमिशन की कि कि किसी भी की वोट ना कर जाए, 18 साल का और उससे उपर की उमर का जो व्रक्ती है इस देश में, उसकी वोट इलेक्टरल रोल में होनी चाहिए, ये जिम्मेदारी एलक्शन केमिशन की है, और इस जिम्मेदारी को निभाने के लिए नीचे जो काम करते हैं, वो कलेक्टर, A.D.M. और S.D.M. करते हैं, और S.D.M., A.D.M. और कलेक्टर वो भी साबधान नहें, ये जनता है, बहुत दिन होनी है, ये सारी चीजें की जानी है, इन सब के लिए, मैं फिर से एक बार जनता से कहके डरने की जरूत नहीं है, लड़ाई जिस तरह से आप शुरू कर दिया आप लड़नी, इसको अंजाम तक पहुचाना है, और अब, जैसे मैंने बताया था कि जो भी साती देखे, इस पर जो मिस कॉल दे रहे हैं, जो हमने बताया है, 966772062, इसको सातियों ऐसा करें कि बजने ना दे इसके घंटी जब तक जा रही है, कोई उठाएगा नहीं, मिस कॉल का नंबर है, कोई बात थोड़ी ना करनी है, तो इसमें जैसे ही दो घंटी, दो बार घंटी जाए, दो काट दीजिए, बस आपका जो है, मत जो है, रिकॉर्ड हो गया इसमें, इस तरह से जो साती हैं, वो इस तरह से करें, तभी सभी लोग कर पाएंगे, और ये लगातार चलेगा, ये एक दो दिन के लिए नहीं है, जब तक EVM उखाड़ के फैकनी दे आएगी, ये अंदोलन जब तक चलेगा, तब तक ये नमबर लगातार चलेगा, एक चीज और साती हो, जो हम गयापन है, जो गयापन हम पूरी जनता को सबको देंगे, ये जितने भी मीडिया के साती हैं, मैं सबसे रिक्वेस्ट करूँगा कि हम एक लिंक देंगे आपको, उस लिंक को आप अपन हमारे जो वीडियो इनके साथ में डालिए, ताकि वो जो गयापन है, हमारा जो दिया जाना है, वो हर किसी तक, पूरे देश में हर किसी तक पहुंच सके साती हो, पीडियाप पॉर्म में है, जो गयापन है, ग्यारे पेज का है, साड़े दस पेज, ग्यारे पेज का है, और पीडियाफ पर्म हैं सारी चीज़ां उसमें लिखी हैं आप जो लिंक देंगे लोग उसी से डाउनलोड करके उस पीडियाफ को बाहर निकालके और उसका कॉपी कराके और ग्यापन जो 17 तारिक से सिग्नेचर उस पर कराएंगे और 25 तारिक को ग्यापन देना है वो सब साथी जो हमारे जो साथी जो वीडियो जो है हमारी वाली हमारी प्रेस कॉंफरेंस की उसके डेस्क्रिप्शन में वह लिंक डाल दिया जाएगा आपको वहां से सब कुछ मिल दिया मिल जाएगा हम वाटसेप पे भी लोगों जो दिया इन देना है?